जब लगे आपकों की दरिद्रता बहुत ज़ादा है किराया तक नहीं है मैं कैसे जाओं शमी ने दोनों ने मिलकर भगवन शिव की अराधन करी और देवदी महादेव ने बर दे दिया सुनो शमी और सुनो मंदार यदि कोई भूल से भी आपकी पत्ती आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा उसे हज्जारो अश्मे यग्य के इस नान का जो पुन होता है वो एक छण में प्राप्त होता है हजारो अश्मे यग्य का पुन्य है हजारो अश्मे यग्य का पुन्य है हजारो अश्मे यग्य का पुन्य है एक छण में प्राप्त हो है यह मंदार यह शमी है हजारो अश्मे यग्य का पुन्य है एक साथ शमी की पत्ती देखिए आप लोगों है जम के बता बोले ज़रा देखिए मंदार पुष्प भी देखा हुआ है अब शमी की जो पत्ती होती है उस शमी की पत्ती को भगवान देव अधिदे महादेव उपर चड़ाने का शमी की पत्ती जो होती है उस शमी की पत्ती को चड़ाने का एक नियम भी होता तोड़ा सावधानी से सुनना इस नियम को जो आपके जीवन को सार्थक बना सकता है शमी की पत्तरी को चड़ाने का एक नियम है बड़ा सुन्दर नियम आपके जीवन में उतारने लाए महारज जब सारा शंगार मेरे देव दिदेव महादेव का हो जाए बहुत ध्यान से सुनना ये प्रसंग आया नहीं पहले आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावन धरा पर ये प्रसंग निकला है तो उसको ध्यान से सुनना पत्ति शमी की जो पत्ति होती है उस शमी की पत्ति को कब कैसे और कहाँ चड़ाना चाहिए और शमी की पत्ति का फल क्या होता है वो भी अफिर्फन समझने उसको शमी की पत्ति संपूर्ण इस्नान भगवान का हो जाओ संपूर्ण इस्नान आप समझें उसको जैसे यह शिवलिंग है जलाधारी जल निकल कर जाने का इस्थान गणेश कार्थी के अशुक सुंदरी जलाधारी मतलब माता पार्वती जी का हस्त कमल शिवलिंग शिव का सुरू उपर जो जलाधारी लगी है उसमें से एक एक बून जो पानी नीचे गिर रहा है जो पानी नीचे गिर रहा है शिव जी की बेटियां जया विशहरा शामली बारी दवतली देव शिव जी की बेटिया अब जब देव अधिदेव महादेव को समी का पत्ता चड़ाया जाता है कब चड़ाते हैं जब आपने संपूर्ण जलाधारी को हाथ से साफ कर दिया हो शिवलिंग पर जल चड़ा दिया हो शिवलिंग का पूरा शिंगार आपने कर दिया हो संपूर्ण शिंगार मेरे दिव दिने महादेव का हो गया संपूर्ण शिंगार बाबा कुचंदन का लेपन अभीर गुलाल अक्षत बेलपत्र धतूरा जो भी तुम्हें चड़ाना है सब कुछ तुमने चड़ा दिया सारा संगार मेरे देवदी देव महादेव का हो गया तब शमी की पत्ती को मा जगजन्नी की जो जलाधारी है उस पर मात्र इसपर्श कराकर शिव के शिविलिंग पर आखरी में समर्पित कर देना चाहिए जिससे हमारी मन की जो कामना है वो मा जगजन्नी देवदी देव पत्र का एक बातोर इसमर्ण में रहे शमी पत्र की बहुत एक बातोर अपने इसमर्ण में लीजेगा शमी पत्र की जैसे शिवलिंग जलाधारी और स्थान जब बहुत जादा मात्रा में दरिद्रता होती है बहुत जादा मात्रा में बहुत कष्ट मैं जीवन जैसे एक बहन ने अपने पत्र में लिखा है कि मैं हर्याना साइट से आई हूँ उन्हों अपने पत्तर में लिखा है मेरे को मेरे टिकिट करवाने का भी मेरे पास पैसा नहीं था जिसने लिखा है अगर वो बेटी हो तो खड़ी भी हो सकती कि मेरे पास टिकिट कराने का भी पैसा नहीं था और मेरे पास में कोई धन दोलत इतनी भी नहीं कि मैं आऊँ मेरे माई के वालों ने मेरी भक्ती को देखकर एक कोई उनके परिचित जा रहे थे तो उनका टिकेट कैंसिल हुआ तो मुझे यहां पर भेजा में आई अब जब आपको लगता है कि इतनी दरीदरता जीवन में है इतना और इसा नहीं है मनुश्य के जीवन में बगूत सुख दुख तो चलता रहता है मानुख का देह है यह तो चलना है जीवन पर्यान चलना है सुख दुख चलेगा यह शप्यस चलेगा लगे तुमको कि हां और आप सबसे निवेदन करना चाहूंगा आका मने किसी हो र पर पहुंचना है सिद्वण नगर सीहर की एक कंकड का दर्शन करना एक 108 शिबालाय के समर्ण करना है चिंता मन गणेश्ष और श्री हनमान पाटक का खेड़ापती सरकार का मन कामिश्वर का दर्शन करना भूतेश्वर का दर्शन करना है कुबरिश्वर का दर्शन करना है जब तुमारी चित्त व्रती में आए जब तुमारे मन में दन भी नहीं है पैसा भी नहीं है बहुत दरिद्रता कर जीवान बहुत दुखी जीवान तब बेलपत्र और शमी पत्र का प्रियोग जरूर कर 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 के देखना प्रेक्टिकल करने में कुछ नहीं जाता है प्रेक्टिकल करने ले क्या जाने करके दे उस समय पर जैसे वो कहते न कि कोई कहने वाला कह दे कि महाराज जी एक महाराज प्रवचन दे रहे थे और प्रवचन में देते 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 किसी ने महाराज जी प्रवचन दे रहे थे कि मदिरा का पान नहीं करना चाहिए नहीं पी नहीं पड़ा को महाराज को कर था को gracia कि यौरी कर देख से पीकर नाली में गटर में पढ़ा महराज को नहीं किरुद नहीं में। प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है कि मत प्रेक्टिकल वाली बात है शमी पत्र बेल पत्र का एक बार जीवन में प्रेक्टिकल करकर देखना है प्रेक्टिकल करना जैसे आपको कहा कि आपका विश्वास अगर पक्का है बरोसा अगर दड़ी है और शंकर के प्रति अगर आपक लिए जिन्दो के हुए हो यहां से अपने घर जाओगे निश्शित हैं, वह रुद्राग्ष कहीं से भी आए कैसे भी आए तुमारे पास पहुत जैशित हैं और यह कहीं से कैसे किस रूप में आए कहां का से आये क्या करें वह उसके उपर, विश्वास लेकर आयो बिष्वास ने wish tour arrange लगाया विद्द०् विवाग में एक एक अपना करना मतभूलो मेनत करना मत भूलो और दूसरा महा देव उपर विश्वास करना मतभूलो को मतभूलो कुस्थ रहिस्वास करना मतभूलайте कर्म करना मन भूलो मेहनत करो दिल से करो करी मेहनत करी मेरे सीहोर के एक-एक समाज के बंधुओं ने मेहनत करी जो यहां से गया कहीं स्टेशन पर साहू समाज कहीं कोई समाज कहीं कोई समाज बड़े प्रेम से फूड़ी सबजी खिला रही थी कोई पोहा खिला रहा था मैं धन्यवाद दूँगा एक महिला को गर्ब से थी उसको तकलीफ हुई तो एक मुसलिम महिला अपनी स्कूटी पर बिठा कर उसको हास्पिटल तक ले कर गई ये मेरा सीहोर है ये मेरा सीहोर है जिसको मैं हमेशा कहता रहता हूँ सीहोर मेरी जान है मेरी पहचान इसलिए मैं अपने नाम के आगे सीहोर वाला ले ये मेरी पहचान एक मुसलिम महिला उस नारी को लेकर हस्पिटल छुड़ी आई गर्बसे थी वो यह विश्वास नगरता है कोई कोई कमाने के उद्देश से कही ना कहीं कारे विगारता परन्तु मेरा महादेव कहीं ना कहीं आकर इनी के रूप में समालता है जब लगे आपको की दरीदरता बहुत है किराया तक नहीं है मैं कैसे जाओं कैसे उसकी चोखट पर जाओं कैसे उसको नमन करूं तब उस जगहाँ पर आप एक बेलपत्र जहां से जलाधारी बहती है उधर एक बेलपत्र जहां जलाधारी के ठीक विपरत्कियों इस्थिती में और साथ शमी पत्र मेरे महादेव के उपर केवल आपके हरदय की बात कहते हुए शमी पत्र और बेलपत्र इस तरह से समर्पित पहले ध्यान रखना पहले पूरा पुजन चंदन अक्षद गुलाल अभीर सब रहे उसके बात की बात ही यह उसके बात की वाट कि एग बेलपत्र इधर एक बेलपत्र इधर और उसका उपर शमी पत्र के पत्ते एक कर nodig करो चड़ाना पूरे से कम नहीं है मैं जानती हों तो मुझे भी निहाल कर देगा तु मुझे भी निहाल कर खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे मैं भी खड़ी हूं नभी बारे को बस्ता हूं मैं भी खड़ा हूं नंदी बाए पसारे अपने परदय से लगा लो लगा लो गीदा जा रहा हूं उठा लो उठा लो प्रभु अपने दर से अब तो नठा लो गिरा जा रहा हूं उठा लो उठा लो उठा लो तेरी कृपा से ये जिन्दगी है तेरी कृपा से ये जिन्दगी है